Bihar यूपी के फेमस thekuaa. आज मैं thekuaa की रेसिपी लेके आई हूँ और मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ तो सारी चीज़ें मैं आपको एकदम अच्छे से बताऊँगी कि छठ में भी thekuaa यदि ज़्यादा बनाना पड़े तो कैसे बनाना पड़ेगा और कितना क्वांटिटी लेना पड़ेगा तो मैं इस सारी चीज़ें इसमें बताई हूँ। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, यदि अच्छा लगे तो एक लाइक दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं thekuaa आज बना रही हूँ। ये तीन के जी आटा ली हूँ और कटोरे से नाप के नहीं या किसी चीज़ से नाप के मैं तो चार कटोरी ली हूँ। उसके बाद ये देखिए नारियल का बुरादा है। तो नारियल का बुरादा मैं सौ ग्राम ली थी। तो सौ ग्राम है ये नारियल का बुरादा। आप चाहें तो डाल भी सकते हैं, चाहे नहीं, ये कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इससे खास्ता आपका thekuaa बनेगा। और चीनी मैं सवा के जी ली हूँ। ये इतना चीनी जो है ना, ज़्यादा ना मीठा होगा, ना ज़्यादा मतलब कम मीठा होगा। इसमें मैं डेढ़ गिलास पानी डाली हूँ और डेढ़ गिलास पानी में थोड़ा सा बच गया है। तो डेढ़ गिलास में पूरे पानी डाली हूँ इसमें। तो इसके लिए मतलब आटे लगाने के लिए इतना काफ़ी है। तो अब देखिए मैं इलायची आठ से दस इलायची इसको कूट के ली हूँ इस तरह से। आपको दिखाने के लिए मैं नीचे कूट दी हूँ और इसको अच्छे से मैं सारा निकाल लूँगी। निकालने के बाद मैं सारा इसमें डाल देती हूँ और जो भी इसके छिलके बचेंगे मैं उसको चाय पत्ती के डब्बे में डाल दूँगी। अब देखिए ये इलायची तो सारा मैं इसमें डाल दूँगी और जो होगा मैं ये चाय पत्ती में डाल देती हूँ। डालने के बाद अब इसको मैं रख देती हूँ। अब आया घी की बारी तो घी इसमें मैं 200 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा देती हूँ। थोड़ा सा इसको पिघला के और तब देना है। तो इसको भी मैं अच्छे से मलमल के मलमल के इसे मैं पूरे आटे में मिला लूँगी। आप दोनों हाथ लगा के ही मलिएगा, क्योंकि एक हाथ से ज़्यादा क्वांटिटी में है तो नहीं होगा। तो आप जब कम बना रहे होंगे तो इसी आप रेशियो से बनाइएगा और इसे कम कर दीजिएगा। तो देखिए आटा में पूरे अच्छे से घी लग गई है और ये अच्छे से मला भी गया है। तो मैं अब इसमें गरी डाल देती हूँ। गरी भी मैं सौ ग्राम ली थी और इसको मैं छोटे छोटे पीसेस में कर दी हूँ। आदि आपको कटा हुआ गरी मिलता है तो आप उसे अच्छे से थोड़ा सा स्मेल ले लीजिएगा, क्योंकि कोई कोई ना गरी कटा हुआ थोड़ा उसका स्मेल दूसरे जैसा लगता है। उसके बाद मैं इसमें सौंफ डाल दी हूँ। सौंफ में तीन चम्मच डाली हूँ। और जो भी चीज़ें आपको पसंद ना हो, गरी पसंद ना हो, सौंफ पसंद ना हो, इलायची पसंद ना हो, तो उसको आप स्किप कर दीजिएगा। और इस तरह से देखिए मैं चारों तरफ़ से आटे को फैला दी हूँ और इसमें चीनी जो है, चीनी को थोड़ा सा अच्छे से मल लेती हूँ हाथ से। मलने से क्या होगा ना, थोड़ा सा मोटा चीनी जो रहेगा ना, थोड़ा महीन हो जाएगा, गलने लगेगा और उसके ऊपर से जब मैं उसे फ्राई करूँगी तो वो ऊपर से वो थोड़ा सा जलेगा नहीं। तो इस तरह से मैं चीनी इसमें डाल दी हूँ, सारे चीनी को डाल दी हूँ। तो ये ज़्यादा क्वांटिटी लगभग फाइव के जी हो गया है। सारे चीनी, मैं आटे, घी, जो भी फ्रूट, ड्राई फ्रूट डाली, सारा चीज़ मिला के ही लगभग पाँच के जी हो गया है। तो बहुत ज़्यादा हो गया है तो मैं दोनों हाथ लगा के इसको अच्छे से मल लेती हूँ। और इसको ज़्यादा गीला नहीं करना है, गीला यदि आप कीजिएगा ना तो बाद में क्या होगा, जैसे जैसे चीनी इसमें गलेगा वैसे वैसे ही ये ढीला होते चले जाएगा। तो इसलिए इसमें ज़्यादा पानी मत दीजिएगा। तो इसको मैं देखिए इस तरह से भुरभुरा ही छोड़ दी हूँ और जैसे जैसे ये गलेगा ना वैसे वैसे इसमें पानी छूटते चला जाएगा। और इसको जैसे शुरू में हाथ से थोड़ा सा मल लीजिएगा, मल मल के इसका लोई कीजिएगा, ये बहुत अच्छा thekuaa बनेगा और बहुत ही खास्ता बनेगा। आप इस तरह से छठ पूजा में भी बनाइएगा, देखिएगा कितना अच्छे से ये thekuaa बन के तैयार होता है। तो इस तरह से हाथ पे थोड़ा मलमल लीजिएगा और मलमल के आप इसे इस तरह से बना लीजिएगा। देखिए ये डिज़ाइन थोड़ा अच्छा लग रहा था तो मैं इसी पे बना ली हूँ। मेरे पास अभी सांचा नहीं है तो मैं निकालना नहीं चाह रही थी, छठ पूजा का सांचा था तो इसीलिए मैं इस पे बना लेती हूँ। और इसमें थोड़ा पत्ता का डिज़ाइन है तो पत्ता वाला डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा था। आप गोल बनाइए या लंबा बनाइए, आप जैसे भी बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से मैं लंबा भी आपको बना के दिखा रही हूँ, ये भी बहुत अच्छा से बनता है और इसका डिज़ाइन जो है ना बहुत अच्छा लग रहा था। इसको बनाने में लगभग आपको मतलब तीन घंटे लग जाएँगे, क्योंकि ये पाँच के जी हो गया है और इसको तलने में बहुत धीरे धीरे तला जाता है। तो देखिए ये तेल या घी, तेल मतलब रिफाइंड ले लीजिए, डालडा ले लीजिए या घी ले लीजिए। इसको ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा सा हल्का ये गुनगुना हो जाए तो इसमें मैं thekuaa डाल दी हूँ। और जब भी आप thekuaa डालें तो इसको थोड़ा सा फ्लेम को एकदम लो कर दें ताकि वो बहुत ज़्यादा हीट ना हो आपका तेल। और इस तरह से मैं अलट पलट के ठेकुए को बना ली हूँ। आप सरसों के तेल में मत छानिएगा, नहीं तो वो थोड़ा सा स्मेल उसका रह जाता है। यदि उसका स्मेल आपको पसंद है तो आप उसमें भी बना सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से मैं सारे ठेकुओं को बना के तैयार कर ली हूँ इस तरह से। और मीडियम फ्लेम पे ही तलना है, क्योंकि thekuaa तो थोड़ा मोटा होता है, मोटा होने से थोड़ा अंदर तक ये सिके तो इसके लिए आपको फ्लेम को थोड़ा कम कर रखना है। और जैसे जैसे होते जाएगा उसको मैं निकालते जाऊंगी।
आप इसे जब चाहें आप बना के खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए ये इसको मैं तल के निकाल ली हूँ, फिर से मैं डाल दी हूँ और फिर को फिर से मैं उसी तरह से सबको तल लूँगी। तो इस तरह से जो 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 हो रहा है मैं उसको निकाल के इसमें रख रही हूँ। और ये मेरा टेस्टी सा thekuaa बनके तैयार हो गया है। और मैं दिखाती हूँ आपको, एक तोड़ के दिखाती हूँ, देखिएगा कितना हल्का ये बना है और बहुत ही अच्छे से बनके ये तैयार हो गया है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।